हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो बीएस मैस्टर फर्स्ट दी ऑक्सपोर्ड ग्रैमर कर रहे हैं सी तो देखो इस वीडियो दे विच्च आपा एक्सरसाइज नंबर 83 करांगे एस दे आपां सेकंड पार्ट अते सिर्फ थर्ड प करांगे तो देखो शुरू कर दें ज्यादा टायम नहीं लेंदे देखो सेकंड पार्ट इस दे विच करना की है तो देखो सब्सक्राइब पढ़ो उस तो आज मैं दसना की करना है देखो रिप्लेस दसंटेंस ज विच कंटेन एन अंडरलाइंड वर्ड यूज अ एन और विद द वर्ड इन ब्रेट्स तो देखो एना ने लिखता थो नहीं पंजाबी देविच समझाओना की है आपनी ऑक्सफोर्ड ग्रैमर देखो एसे तरह सारे संटेंस ने जेड़े तुसी देख रहे हूँ और लिखे होई ने हून देखो आपका करना की है हार एक संटेंस देखो ने देखो जिसतरा की एक होगया और एक को अगला एह हूगया इसे तरह फस्ट देविच एक संटेंस हो गया एक संटेंस ने पंज जिनने भीने मतलो एलगा की छे हारिकने विच्व खेकुद बाला संतेंस है देखो एक संटेंस ने जंटाइस में टेखो एक एक वोड़ आघटैन में गया दिखो ìिच्वन ये है दिखो एक बेर अंग होगया इदे विच्वन एक संटेंस ने उनना देखो जिशा हे हुचरा फोड़़ा ही उप्य। यह सब्सक्रांग कर आ आपका कर ना किया है एत टुसरी अंसर लिखने हो ए पान दीटे भिए इन से अंसर लिखना है यह उन्हीं आपने अंसर लिखना कि में आपाने शरफ इस दा सेटन संटैंसा यह ड़ा ओ निचे उतार के लिखने मतलब answer हो जुगा अपना ओ नीचे उतार के लिखने बट करना की है ओसनू नीचे लिखन तो पहलना answer देन तो पहलना करना की है जेडा underline word है हर इक दे विच्छ जो underline word है जो अपा नीचे दुबारा लिखांगे ओसनू जेडा एंडरlain कीता गया word है अपा एस दी जगाते अपा एस दी जगाते अपा नीचे लिखांगे सिदनली असमबन दी जगाते अपन चाइल्ड लिखने एस दी विच सम्थिंग है एस दी जगाते जदो निच्चे उतारांगे एस सेकंड संटेंस नूं फिल्म लिखने है I hope कि तुसी समझ रहे हो एस दा एस सेकंड है एस नूं सिर्फ नीच्चे अपन लिखने अंसर देता आगे हो एस दो आगे होगी के करना की है फस्ट नहीं लिखना फस्ट सिर्फ पढ़न वास्तिया जदो अंसर देने आपा सैकंड संटेंस दवारा लिखने नीचे अंसर और अंडरलायन जिड़े करे होई ने इना दी जगाते ब्रेक्ट बाड़ा यह अपा लिख देने और अगली गल करना की है जदो आप इना सारे ने विच अंडरलायन वाले नी जगाते इप रेक्ट बाड़े अपा ए लिखांगे ता ओस्तों पहलना अपाने ओस्ते अगे अ एन या फिर द इना चोंग एकदा यूज़ करने हुड़ अपा करांगे कि में मतलब जदो आपा इत इस चाइल्ड लिखांगे इस फिल्म लिखांगे इस बस लिखांगे ता एस नूँ जदो अगे लिया के इनना री जगाते पुट करांगे ओस्तों अगे अपा जमें चाइल्ड है चाइल्ड तो के अचाइल्ड एन चाइल्ड या फिर द चाइल्ड फिल्म है और फिल्म ए अंडरलाइन कीते होई ने, जेकर ओ शब्द होए, संबन या संथिंग, याद रखो, संबन या संथिंग, फेर आपकी करने हैं, ता जेड़ा शब्द ओस्द अग्य अपपा लिखांगे, ब्रेक्ट बड़ा लिखांगे, ता ओस्दों अग्य अपपा लउना है, अ, या फिर according to sense जेकर bubble sound है consonant sound है ता मतलब के जेकर someone या something है जो तो उसदी जगाते ब्रेक्ट लाले हमांगे ता उसदी अगे अ या फिर अ दूसरा जेकर जेड़ा word underline किता होया है जेकर ओ होया he, she, it, they, him, her जेकर ऐस तरह होया them इनना चो होया कोई ता आप जेकर ब्रेक्ट बाड़ा उनना दी जगाते लिखांगे ता पा ओस तो अगे दादा जूज करना है सारे अंदे विच हमेशा best, सिर्फ ए रूल है according to Oxford grammar और दूसरा देखो मैं आपने कोड़ों तो अनूदास ना एक बिलकुल simple legal है पूरा sentence पड़ो मूरला भी पड़ो पहले बड़ा सारा और दूसरा भी पड़ो करना की है आपना सिर्फ दूसरा लिखना है जेदो अंसर लिखांगे दूसरा जेड़ा underline है आपना ओस दी जगाते ये ब्रेक्ट बाड़ा लिखदांगे हुण आप आ, एन और द तुसी की देखना है सिंपल जीक गल है जेड़ा आप मूरला संटैंस पढ़ांगे जेकर ओस संटैंस दे विच ये ये ब्रेक्ट बड़ा है ओस दी गल हो रही है अ ये ब्रेक्ट बड़ा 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 ये ब्रेक्ट थ्रून ना भून दे भी तुसी समझ सकते हो, देखो फर्स्ट देखो, की कह रहा है, वी डिडिन्ट हैव मच टाइम फार लंच, क्याना सादे कोल लंच करन दे लही, जादा समा नहीं है गा, अगे देखो, देविड मेड सम्थिंग फार अस, देखो, देखो, डेविड ने सादे लही कुछ बनाया है, सम्थिंग आ गया, अपा हूं स्टार्ट करांगे देखो, अंसर अपना किसना, अपा अंसर लिख देखो लिख देखो, ते आजू डेविड, क्योंकि आपा लास्ट बाड़ा ही लिखना है, डेविड, मेड, येड़ा, अंडरलायन किता है, इस दी जगाते यह हूं, डेविड, मेड, अपा इस देखे लिखांगे, ओमलेट, ओमलेट, फार, अस, ये हो गया, अपा अंडरलायन दी जगाते ये लिखता, बट एस तो गया पहे देखना है, आल आईए, एन लाईए, या फिर दल आईए, देखो, पहली ता ऑक्सफोर्ड बालायन दा रूल है, सम्थिंग आगया, सम्बन या सम्थिंग होवे, ता ओस तो पहला पा अ, या फिर एन दा यूज कर देखो, अपा अपा अकॉर्डिंट टू इस देखांगे, ता ओस मताब के थे कि ये ओमलेट न एस ओमलेट दी, कोई गल होई है, देखो, वी डिदेंट हैव मच टाइम फार लंच, लंच दी गल होरी है, ओमलेट दी कोई गल नहीं होरी, ता एस लिए एस न रपा दा जूज नहीं करांगे, वैस उस न आ आ गया, ता एस दा अपना अंसर आ गया, पहले दा एक या गया डेवेड मेड एन ओमलेट फार अस, या अंसर आ गया, अगला देखो, दे रेंड रेस, मतलो रेस लगाई उनना ने, दे रेंड रेस बिफोर दे हैल्ड ग लॉंग जम्प, कहन दे लॉंग जम्प लगाऊं तो पहलना, उनना ने की कीता, रेस लगाई, पज्य हो, अगला देखो, मैथ्यू वाउन इट इजली, येड़ा मैथ्यू है, ओसने एडी रेस है, मतलब कहन दा मतलोगो इजली जितली, अपां सर लिखने, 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 सर अपां लिखने मैथ्यू, देखो, मैथ्यू वा सब तो पहला अक्सफोर्ड बाला रूल मैं तो अनू कहा सी जेकर सम्थिंग अते संबन होवे उस दी जगात आपन लिख दिया ना नू ब्रेक्ट बाला है नू थे ता आया एन जेकर होवे सब्सक्राइब आपना बिल्कुल क्रेक्ट आंस रागया मैथ्यू वान दरेस इसली दूसरा यह तो नू मैं दसे है देखो ब्रेक्ट देविच आ रेस जिड़ा पहला संटैंस है एस विच देखो जेकर आपाइस नू पढ़िए दे रैन दर रेस देखो ए रेस आया पैया न संटैंस देविची आपाइस दी गल कर चुक किया एसली अपाइस तो पहलना दर दा जूस करांगे एस रूल दे अकॉरिंग भी देखो बिल्कुल इजी है नेक्स्ट देखो द ड्राइवर टर्न लेफ्ट ड्राइवर ने लेफ्ट मोड़या अगला संटैंस स्टनली संबन इंट्व द रूड अचानकी मतलो कोई रोड दे विचका रहा रहा हो पजल लग गया कॉन से है चाइल्ड मतलो संबंदी जगाते चाइल्ड पुट करांगे ता पा लिखांगे स्टनली इथ संबंदी जगाते चाइल्ड चाइल्ड रैन इन्टू द रोड या पालिखता अपा चाइल्ड तो अगे अ एन ते द चो की यूज़ करांगे उक्सपोड वाड़ा देखो रूल संबन आ गया सम्थिंग ते संबन होए जे तो उस ते अगे आपा कर दे आ या एन सो चाइल्ड दे अगे आ हुआ एन नहीं हो दा दूसरी गल जेड़ा चाइल्ड है फस्ट दे विच देखो चाइल्ड दी किते गल हो रही है फस्ट दे विच दर ड्राइबर टर्न लेफ्ट कोई चाइल्ड दी कोई गल नी हो रही ऐस लिए अ अपा आते एन चो ही यूज़ करांगे जेकर गल्ल हुंदी चाइल्ड दी एस विच भी तापा दर दा यूज कर दी अगला देखो विकी वाज लेंग आन दे सोफा विकी एड़ा वो सोफा दे पर पाई है मतलब लड़की है शी वाज वाचिंग सम्थिंग वो कुछ देख रही है और टेलीवीजन हुण पादे खूटा रहंगे शी वाज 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 वाँचिंग शीवाज वाज वाज वाज़िंग सम्थिंग दी जगाते फिल्म शी वाज वाज hating film आं टेली वीजन हों देखो पहलेक्ता फिल्म आ गया दे खोजोंग ओक्त ओप आ enfor'd I rule संटेंस दे विच किते यूजता नहीं हो रहा विकी वाज लेंग ऑन दा सोफा फिल्म दा किते कोई नाम नहीं आ रहा तैसलिए अ ते एंड चोही यूज करना सी और फिल्म देनार और यूज हूगा देखो फोर्थ आई है टू टेक और ट्रेन केना मेंजरी ट्रेन है ओ फड तो बाद एडी बस है बस दे उप्रम जात्रा गरनी सी इट वाज हाफ एन और लेट एक इसी एह लगपग देड़ कांटा लेट सी देखो अपनो ब्रेक्ट देविच है गाँ बस हुना अपा लिखना स्टार करांगे इतनी जगा ते अपा की लिखांगे अपा इतनी जगा ते बस दा यूज करांगे विए अंडरलाइन किता है ता यूज करांगे इस नीजगा ते बस आ गया पूरा लिख दो बस बाज हाफ एन और लेट धेड़ कंटा लेट सी विल्कुल ए अपना प्रेक्ट अंसरा गया बट एक चीज रहेगी अंडरलाइन जिड़ा पाई लि ता पकी यूज कर दिया ता अनु कहां सी ता दर दा यूज करना है वो सुरूल में ता बिल्कुल ठीक है अगला देखो जिड़ा मैं थो उन्हों दसे है ए बस है ए देखो पहले संटैंस दे विच बस दा यूज होया है देखो आई है टू टू टेक ट्रेन एंड देन अब बस देखो ए है बस क्योंकि पहले संटैंस दे विच भी इसना यूज होया है एसली इसना दा दा यूज है आपक्करांगे मतलो जिसनी जानकारी पहला तो होवे अगे देखो फिफ्थ अ शॉपलिफ्टर शॉपलिफ्टर हुदा है चोर शॉपलिफ्ट भी चोर ही वो फर फ्र जिधत कैम्र fует वीडियो खश्व बनाली ठीक है अनलएन की थाहरी सादेखो अपाल लिखंगे दो कैमरा सक्क्रीत कैमर्र बटकैमरा वीडियोः हर दु यगात आप लिखंगे थीव चोर चोर दी वीडियो बना ली हूरी अब क्स पोथ करने और एंद पहला उक्सपोर वाला रूल एथी हर आ गया ता इस ते गिला मां गया पाँ दूसरा आपने वाला रूल देखो यह थीफ है अपा देखो पहले संटैंस दे विच्छ यह थीफ है ओस दा ओ वाड का जूज हुआ है देखो अशॉपलिफ्ट शॉपलिफ्ट दा पहले संटैंस दे विच्छ भी यूज होया है एसले भी अपना इस दे अगे दा दा यूज कीते है तो देखो बिलकुल सिंपल है तुसी ने देखना कि यह अंडरलेंग यह वर्ड कीता है उस दी जगाते अपना ब्रेक्ट बाला यूज करने है सारे अन दे सेकंड दे देम फिर उस्तों गे दा यूज करो और दूसरा यह रूल है यह बिलकुल सिंपल मैंता उन दसे है जे कर पहले संटैंस दे विच्छ ए अंडरला यूज होया होया है ता उस्तों ग्यापा दा यूज करने है तो अगे देखो आपनी एस एक्सरसाइज दा अपना लास्ट प यूज कर देया जिड़ी पहला पाइक नॉर्मल जाय त्रीके देनाल तो नो समझाओने है आते अंड आपा यूज कर देया कांटेवल नां देनाल और सिंगुलर नाम देनाल ये ता अ आते अंवारे हो गया दूसरा द एकता पाद दा यूज कर देडिया मेन मेन चीज जा ह आता गी ग्रंत था अपना श्रीकुर्णी ग्रंथ सहब गीता बाइबल इनना तो अपाद दा यूज कर दिया कोई मतलब पहाड़ इदा चोटिया अगिया आपपा ए भी देखने है sentence दे विच आ बॉय और उस दी जगा थे कई पर द बॉय भी हुन दे कई जगा माते सो आ बॉय आते द बॉय दे विच की फर्क है द बॉय आपपा ओदो कहांगे जदो आपपा नूँ ओस मतलब लड़के बारे पहलना तो जानकारी होवे जा आपपा ओस नूँ पहलना तो जान देयां सो पहलना तो जान देयां कितना जिस तरह देखो एक सिचुएशन तो अनूँ में दासना बिल्कुल इजी त्रीके देना मनलो कामरे दे विच मैं बच्चया नूँ पड़ा ओन लग रहे हैं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है रहा हो चल रहे हैं मैं पड़ा आ रहे हैं वो पड़ रहे हैं अच्छानक तो की हुंदा है गेट है जड़ा ओ खड़कंदी वा आ जाओ दी है तो मैं एक अंद आ है तो गेट दे बाहर इक लड़का हुदे है तो यह जठों एचीज में उस्टूडेंट दसेगा कि बाहर इक लड़का हरा एक लड़का ताह हो कहूगा वगाई और भॉइज आन्द डोर कि मतलब गेट दो पर इक लड़का है ता इते अव हमारा यूज कीता उसन एक लड़का मैंनू मिलना वेगा क्यों मैंनू पहलना तो पता है मानलो एक लड़का मैंनू उसने फून कीता के सर मैं तो आनू मिलना है और मैं उसनो बला लिया कि ठीक है आ जामी मिलना जामी हुण मैं स्टूडेंट्स नू कहता के गेट बालतियान रख्यो एक लड़का में नू मिलना वेगा सो इस तरही होया मैं पड़ा आ रहे हां बच्चे नू ता अचानक तो गेट आई रहो खड़का दे ता यड़ा बच्चे उठ दे बाहर जानता है ओ देखता है के गेट दे बाहर एक लड़का खड़ा है ता जदो हुण में नू स्टूडेंट दसुगा के गेट दे बाहर एक लड़का खड़ा है ता ओ अब वाई नहीं कहुगा ओ कहुगा दब वाई is on the door हुण देखो उसने the boy क्यों कि हा क्यों कि ओस student नू ओस लड़के दे बारे पहलना तो जानकारी सी मैं दस्या सी मैं दस्या सी ना के एक लड़का में नू मिलना आवेगा त्यान रख्यो ता ओस student दे मंदे विच पहला गल हैगी सी के लड़के रहा हुँ मिलना आवेगा पहला तो जानकारी सी ता द बाई जदो पहली सी ओदो कोई उननों पता निसी अचानक तो आया ता अ बाई दूसरा द तुसी उत्थे यूज करना है जेडियां जगावानू जा जेडियां चीजजां नू जेडियां चीजजां वारे आप नू नू नॉर्मलि जानकारीया अन्डागे वीचे हैगी अगना पोस्ट ओफिस डे नल आप़ा द पोस्ट ओफिस येज़ कर दे ह Sc あना द जरु सीटी सेंटर जीडिया बाकी ये उनना तुपहला आपाह्ए यूज कर सा रहा है बाकी देखो एक्नापल ना समझो बिल्कुल इजी है एड़ना कोई जादे अख्रिकाल निहेगी चूज करना एन और दादे बिच्चो देखो फस्ट देखो लारा लारा बोर रही है लुक आउट साइड डैश स्काइज गेटिंग वेरी डार्क एडा स्काई है हो रहा है मतलब बदलवाई हो रहा है देखो स्काई स्काई देना आता पा दर्दा ही यूज करांगे दा स्काई ट्रैवर आई होप दर इस नोट गॉइंग तो वी डैश स्टर्म कैना मैंनु अमीड है कि यह तुफान है कैना नहीं आवेगा देखो स्टर्म एक कोमन जी ग आपना वाग करन दे लिए या रहा है तो सिंपल है कोमन जी गलप और वाग ही यूज कर दिया है व्यू सीन माई शूज की तुसीने मेरे एड़े जुत्ते ने देखे ने है रिट येस दे आर आर आन फ्लोर देखो आपने कार दी गाल हुर्या फ्लोर ता आन दा फ्लोर अक सेकंड देखो क्योंकि देखो अपने कार दियां ही चीजाने अपने कार दियां ही जगामा ने जगामा वारे आत्मा जानू हुन्या जानकार हुन्या उन्ना तो पहला पर ददा ही यूज कर दियां second day could Melanie would you like tomato they could tomato or tomato simply kitchen area hit a tomato there is one in fridge they copna fridge area opening my love opening car they would be a fridge opening kitty yet also pela for the use grammy the fridge David oh yes please can aha I will make myself and I am a brown go up and you know cheese and tomato sandwich sandwich you know on the girl career ticket or cheese talking on eco cheese in our head sandwich you are at a simply up or use grammy third Sara if you are going into city center the city center boy Jaggi city center what love it's a pa a poster where a card in a city centric jaggi jis de baare a pa palipati janua jis de baare a pa jaan da palato ta a hoja jeri jaga humdiya usta palapada da hi use karangay the city center can you post these letter for me to see a letters made me really post kar saka dayo mark yes I will take them to main post office they come in post office are data the main post office Rita I have got problem with my phone bill bill no area that my phone would problem a lady dekho up a chance to be problem mahi ta yaapano koo yeh nii hai ke aapano pahala to jan kaari si ya na joviya the a problem can I see someone about it ki mahi matlab kishe no dhaa sakta diya problem hai oh chali yan diya receptionist diya receptionist hai oh agge bool rahi hai yes go to fifth floor हूँ देखो यडि रिसेफसनिस्त है ओ मतलू अपन फिफ्थ फ्लोर ते जान ली कह रिया है क्योंकि ओस बारे उसनों जान का रिया है बिलकुल क्योंकि ओस मतलब जड़ी जगह है ओस दे बीचो रह रही है ता अप हो द यूज करूगी क्योंकि यडि जगह है उनना दी जगह है जिस बारे हो चंगी तरह जान दिया है ता ओस द कहके ही यूज करूगी मतलब क्योंकि यडि लिफ्ट है ओस दे नाल ही है नेक्स्ट एक्जाम्पल देखो तॉम आई डिडन्ट नो मैलनी हैड डॉग मतलब कहना मैं नहीं यांदा के मैलनी कोड मतलब के कुत्ता है या नहीं है न ता अ डॉग सिंपली सिर्फ एक कुत्तेरी गल हो रही है मतलब एक अल नहीं हुरी के ओस्दे कुद्टे दी जो मतलब ओस्कोड पाल्टु है सिर्फ एक कुद्टेरी गाल हुरी है कि ओस्कोड कुटा है या नहीं ता डॉग डेविट इट इजेंट हर्स कहाना एहे ओस्द नहीं है गायी यह कुद्टा है she's just taking it for a walk कहना सिर्फ ए उसनू walk लई मतलल कुमा उन लई लेके जान दिया कुट्टे नू while honor is away मतलल जो दो उसन दा मालिक है ओ किते गया हुन दा ता देखो honor मतलल उसन दा कुट्टे दा honor ता the honor थे अपा यूज करांगे Vicky I have got headache I have got a headache मतलल सिर्दर्द हो रहा है I have had it all day ना पूरा दिन हो गया सिर्दर्द हो देनू रेचल why don't you go to health center देखो health center ता पाद दो health center it is open until 6 छे वही दा कने health center रहा हो खुला रहा है अगे एंडर्यू guess what ना अन्दा जाल गाओ I found $50 note on the pavement payment on the footpath this morning ना एस morning में नू मतलब एक नोट आएड़ पन्यादा डॉल राद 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 फिफ्टी नोट मतल लब या राज चाल दे होए footpath दे उप हो ता जैसिका बोली यू राली आओ टेक इट एन तो आन्नू एस नू कि थिल याना चाहिंदा सी टेक इट टू पुलिस स्टेशन देखो पुलिस स्टेशन दपुलिस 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 स्टेशन पहलना तो अपनों जानकारी है उस्ते दादा आजूज कर सक दियां बाकी जिडियां मेन मेन चीज़ जाने जिस तरह की अपने नदियां हो गयां पहाड हो गये जा मतलब जिडियां कोमन जियां कोमन नहीं आपके सकते जिडियां सिर्फ कल्लियां इकलोती हैं चीज़ जाने स सारे ब्रहमन्द देविच स्काई हो गया सन हो गया मून हो गया इना नाड़ भी अपना ददा जूज कर दिया और बाकी सिंपल यह नावन ने उना आटे एन डाइड़ा पजूज़ा हो कर सकते हैं अगली वीडियो लेके अगली एक्सरसाइज लेके उनों तक देव इजाज़त थैंक्यू सो मच